अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मेहर फैज़ और आप देख रहे हैं KnowledgeShare इन उर्दू। आज जो है हम डिस्कस करेंगे Water pollution. ऑलरेडी हमने पोल्यूशन जो है वो डिस्कस किया है और वन बाय वन हम एक एक टाइप जो है वो डिस्कस कर रहे हैं। इससे पहले हमने एयर पोल्यूशन को डिस्कस किया था, आज जो है हम Water pollution के बारे में पढ़ेंगे कि ये क्या होता है। सबसे पहले हम इसको डिफ़ाइन करेंगे। कुछ डेफिनेशन इस तरह है Water pollution की कि presence of solid, liquid और gaseous contaminants that may alter the quality of water. कोई भी ऐसा कंटामिनेंट जो सॉलिड हो, लिक्विड हो या गैशियस फॉर्म में हो, जो कि Water की क्वालिटी को जो है चेंज करे, तो उसे हम कहते हैं कि ये Water पोल्यूटेड है हमारा। इसके अलावा हम ये भी कह सकते हैं कि any undesirable change in the chemical, physical और biological property of water is called water pollution. जब कोई भी ऐसा चेंज आता है Water में जिससे कि उसकी फिज़िकल, केमिकल या बायोलॉजिकल प्रॉपर्टीज़ जो है वो चेंज हो जाती है, तो उसको हम Water pollution कहते हैं। एज you know कि हमारे पास Water की जो है फ्रेश Water जो है हमारे पास सिर्फ 1% अवेलेबल है। अगर ये भी पोल्यूट हो जाए तो लाइफ जो है वो मुश्किल हो जाएगी। ऑलरेडी जो है ये पोल्यूट होना जो है स्टार्ट हो गया है और काफ़ी हद तक पोल्यूट हो गया है। तो हमारे पास Water सोर्सेज जो है जो रिन्यू हो रहे हैं साथ साथ, वो है रेनफॉल। एक हमें रेनफॉल से जो है फ्रेश Water मिलता है, उसके अलावा स्नोफॉल की फॉर्म में या हेल की फॉर्म में हमें Water जो है वो मिलता है। उसके अलावा हमारे जो रिवर्स पोल्यूट हो रहे हैं या लेक्स है या पॉन्ड्स है, फ्रेश Water जो भी बॉडीज़ है, अगर वो एक बार पोल्यूट हो जाए तो हम उसे अच्छी तरह यूज़ नहीं कर सकते या हमारे लिए फिर प्रॉब्लम्स बन जाते हैं। अब हम ये देखेंगे कि Water pollution की जो है कॉजेज़ क्या है। इसमें नंबर 1 हमारा है डोमेस्टिक वेस्ट। डोमेस्टिक वेस्ट जो है वो वेस्ट जो हमारे घरों से डेली बेसिस पे निकलता है, हमारे किचन का वेस्ट होता है। उसके अलावा घरों में जो भी वेस्ट होता है, प्लास्टिक, रबर, पेपर, कुछ भी, ये जो है इसको हम कहते हैं डोमेस्टिक वेस्ट। जब ये जो है ये हम कहीं पे गिराते हैं और ये फिर पानी के साथ या रेनफॉल के साथ जब Water बॉडीज़ में जाता है तो ये हमारे Water को पोल्यूट कर लेता है। इसी तरह एक हमारा है सीवेज सिस्टम। हमारे घरों से जो गंदा पानी निकलता है, वॉशरूम्स का, किचन का, वो भी हम ट्रीट उसको नहीं करते, उसको ट्रीटमेंट नहीं देते और डायरेक्ट जो है वो हमारे Water बॉडीज़ में या रिवर वगैरह में जाता है, जो पोल्यूट करता है हमारे रिवर Water को, जो कि फ्रेश Water सोर्स है हमारे पास। उसके अलावा अब एक सॉलिड वेस्ट है। सॉलिड वेस्ट में हमारे पास डोमेस्टिक वेस्ट और फैक्ट्रीज या इंडस्ट्रीज़ का जो वेस्ट होता है उसको हम सॉलिड वेस्ट कहते हैं।
इसी तरह इंडस्ट्रियल वेस्ट जो है, जब कोई भी वेस्ट जिसको हम ट्रीट किए बगैर जब हम वैसे ही फेंकते हैं तो ये हमारे Water को, लैंड को, एयर को पोल्यूट करता है। अब एसिड रेन है, ये हमने पढ़ा था एयर पोल्यूशन में भी, जिसमें हमने यही पढ़ा था कि एसिड रेन जो है वो कैसे बनता है, हमारे एयर को कैसे पोल्यूट करता है। और हमने ये भी पढ़ा था कि जब ये Water में जाता है तो ये बहुत ज़्यादा ज़्यादा जो है डेड लेक्स क्रिएट करता है, मतलब जो हमारे लेक्स है वो डेड हो जाते हैं, उसमें कोई भी एक्वेटिक लाइफ जो है वो फिर नहीं रह सकती। तो एक हमारा ऑयल इंडस्ट्री जो है ये भी हमारे Water को पोल्यूट करती है। समटाइम जो है ऑयल की ड्रिपिंग होती है Water में, और वो हमें पता है कि ऑयल जो है वो सॉल्युबल नहीं है Water में, तो वो एक शीट सी बन जाती है जिसकी वजह से वो सनलाइट को भी ब्लॉक करता है और ऑक्सीजन भी, एक्वेटिक लाइफ जो है उनको ऑक्सीजन भी नहीं मिलती, जिससे वो अफेक्ट होती है और उनकी लाइफ ख़त्म हो जाती है। इसी तरह हमारे पास है एक्वेटिक प्लांट्स। ये वो प्लांट्स है जो खुद ब खुद पानी में ग्रो करते हैं। इससे ये होता है कि हमारा जो BOD होता है, बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड, जो फिश को ऑक्सीजन चाहिए होती है वो जो है ये वो ऑक्सीजन ये एक्वेटिक प्लांट्स ले लेते हैं, जिसकी वजह से एक्वेटिक लाइफ हमारी मुतासर होती है। अब हमने कॉजेज़ ऑफ Water pollution पढ़ा है, अब जो है हम इसके अफेक्ट्स देखेंगे कि इसके अफेक्ट्स क्या हैं। अब हम पढ़ेंगे अफेक्ट्स ऑफ Water pollution, कि Water pollution के जो है कौन कौन से हार्मफुल अफेक्ट्स है जिसने ऑर्गेनिज्म को जो है अफेक्ट किया है। नंबर 1 जो है वो है डेथ ऑफ एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म। हमारी एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म जो है वो बहुत ज़्यादा मुतासर हो रहे हैं इससे। उसके अलावा सेकंड वन जो है वो हमारा है कि rivers are changed into dustbin. आपने खुद भी देखा होगा कि आजकल रिवर कैसे हो गए हैं। कोई पहले कोई हम सैर को जाते थे तो साफ़ सुथरे रिवर्स होते थे, लेकिन अब जब जाते हैं तो हमें मज़ा नहीं आता क्योंकि गंदगी बहुत ज़्यादा हो गई है और लोग कोई भी चीज़ यूज़ करके कुछ भी खा के रैपर्स वगैरह जो है वो रिवर में फेंक देते हैं। हमारे ड्रिंकिंग Water की जो शॉर्टेज है ये आजकल जो है सिर्फ ये नहीं है कि पाकिस्तान की बात हम कर रहे हैं, बल्कि ये एक ग्लोबल लेवल का issue बन गया है। अक्सर लोग कहते हैं कि थर्ड वर्ल्ड वॉर जो है वो भी ड्रिंकिंग Water रिसोर्सेज पे होगी। हमारे जो है वो ग्लेशियर मेल्ट हो रहे हैं, जो कि हमारा फ्रेश Water रिसोर्स था। हम यही इसी के आसरे हम बैठे हुए थे कि कोई बात नहीं, हमारे पास ग्लेशियर्स तो है, लेकिन क्लाइमेट चेंज की वजह से वो भी मेल्ट हो गए हैं, तो हमारी जो है बहुत ज़्यादा शॉर्टेज आ गई है Water की।
तो फोर्थ इफेक्ट जो है इसका ये है कि हमारा बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड जो है वो इंक्रीज़ हो गया है। इक्वेटिक लाइफ में ये होता है बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड, हमारी जो इक्वेटिक लाइफ है उनको जो ऑक्सीजन चाहिए होती है, लेकिन जब Water पोल्यूट होता है तो ऑक्सीजन जो है वो कम हो जाती है Water में। प्योर Water में हमारे पास ऑक्सीजन जो है वो 1 पार्ट पर मिलियन अवेलेबल होता है। जब Water पोल्यूट होता है तो ऑक्सीजन जो है वो 5 पार्ट्स पर मिलियन में हमें फिर अवेलेबल होता है। अच्छा, अब हम पढ़ेंगे कि हम इन एयर Water pollution को जो है कैसे कंट्रोल करें। तो इसमें नंबर 1 है कि बरीइंग ऑफ ऑर्गेनिक वेस्ट। हमारा जो ऑर्गेनिक वेस्ट जो है, जो बायोडिग्रेडेबल वेस्ट है, जो कि हम डंप करने से ज़मीन में ख़ुद ब खुद ख़त्म हो जाता है, हमें चाहिए कि उसे हम बरी करें। उसके अलावा हमें चाहिए कि हम Water को प्रॉपरली यूज़ करें। अब हम प्रॉपरली कैसे यूज़ करेंगे? सपोज़ हम टूथब्रश कर रहे होते हैं या हम बर्तन धो रहे होते हैं तो हमने नलका जो है वो खुला छोड़ा होता है। तो हमें चाहिए कि नलका बंद करें जब हम ब्रश कर रहे होते हैं। जब हमें फिर से पानी चाहिए हो तो नलका खोल देते हैं। इस तरह जब हम कार धोते हैं तो उसमें भी बहुत ज़्यादा पानी वेस्ट होता है। तो उसका ये तरीका है कि जब भी आप कार धोएं तो आप बकेट में पानी लें। और जब हम प्लांट जो है जब उसको हम Water करें तो वो हम इवनिंग के टाइम करें, क्योंकि जब हम दिन में Water करते हैं तो वो पानी जो है वो दोबारा से एवापोरेट हो जाता है सनलाइट की वजह से। अच्छा, अब थर्ड जो है वो है कि सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट। हमें चाहिए कि हमारे जो सीवेज का जो पानी है वो प्रॉपरली जो है उसकी ट्रीटमेंट करके हम रिवर्स में छोड़ें। फोर्थ जो है वो हमारा है rain water harvesting. Rain water harvesting जो है ये एक ऐसी टेक्निक है कि जब रेन Water आता है उसे हम जमा करते हैं, ट्रीट करते हैं और उसको फिर हम यूज़ करते हैं। सपोज़ हमारी जो कार वॉशिंग की एक्टिविटीज़ होती है या हम प्लांट जो है उसको Water करना चाहते हैं, उसके अलावा हम घर भी उसी पानी से धो सकते हैं। तो इस तरह ये कुछ छोटे छोटे मेजर्स हैं जो हम इंडिविजुअली ले सकते हैं। तो आज के लिए जो है एयर पोल्यूशन हम यहीं पे ख़त्म करते हैं और फिर नेक्स्ट इंशाल्लाह हम आपके साथ सॉइल पोल्यूशन जो है वो शेयर करेंगे।